हेलो स्टूडेंट्स, तो अब हम करेंगे Question Number-2. तो Question Number-2 क्या दे रखा है, read the bar graph figure 3.4। यहाँ पे ये 3.4 एक फिगर दे रखा है, इसमें बार ग्राफ को हमें रीड करना है। Which shows the number of books sold by a book store during 5 consecutive years and answer the following question. ये बार ग्राफ शो क्या करता है कि ये जो 5 साल दे रखे हैं, लगातार 5 साल, यहाँ पे कॉन्जिक्यूटिव का बोला है, कॉन्जिक्यूटिव का मतलब होता है लगातार, 89 से 90, 91, 92, 93, ये हमारे ईयर्स का बार दे रखा है। और इधर क्या दे रखा है, नंबर ऑफ बुक सोल्ड, यानी जितनी बुक्स बेची हैं वो दे रखा है। ठीक है, आगे हमें क्या दे रखा है, इन चार पार्ट्स के आंसर फाइंड आउट करना है। तो पहला वाला पार्ट क्या कहता है, about how many books were sold in 1989, 1990, 1992। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि कितनी बुक्स बेची हैं 1989 में, कितनी बुक्स बेची हैं 1990 में, और कितनी बुक्स बेची हैं 1992 में। तो यहाँ पे हम इस बार से स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे देखो, ये जो बार है ये कहाँ तक जाता है, ये हमारा 0 है, उसके बाद में ये 100 है, ये 200 है। ये जो बार है ना, ये 200 से थोड़ा सा नीचे है। अगर हम 100 और 200 के बीच में देखें तो बीच जो है वो ये होगा, और 100 और 200 का जो बीच आएगा वो कितना होगा, देखो यहाँ पे ये 0 है ना, 0 के बाद 50 आएगा, 50 में 50 जोड़ेंगे तो 100, 100 में जब 50 ऐड करेंगे तो 150, तो ये होगा 150। तो अब ये क्या होगा, ये हमारा 150 से भी ज़्यादा है। अब यहाँ पे ये 150 है, ये 200 है, तो 150 और 200 के बीच में है, तो यहाँ से यहाँ कितना होगा 25। तो 150 में जब 25 को ऐड करेंगे तो यह आएगा 175। तो यहाँ पे पहले वाले का आंसर लिख लेते हैं, सॉल्यूशन फर्स्ट। तो यहाँ पे लिखते हैं इन 1989। तो 1989 में कितनी बुक्स बिची हैं, 175 बुक्स। उसके बाद में 1990 में देखना है। अब यहाँ पे देखो, ये जो 1990 का जो बार दे रखा है ये कहाँ तक दे रखा है, अगर हम इसको थोड़ा इस तरह से बढ़ा लें तो यहाँ पे ये 500 से जस्ट नीचे दे रखा है। सेम चीज यहाँ पे भी की थी, सेम चीज यहाँ पे भी करना है। ये 400 और 500 इसके जस्ट नीचे है, 400 और 500 का बीच जो है सेंटर ये होगा। यहाँ पे कितनी बुक्स होंगी, 400 में 50 ऐड कर देंगे क्योंकि 100 जो है ना वन यूनिट स्केल दे रखा है 100 बुक्स, तो हाफ कितना होगा, 50 होगा। तो 400 में 50 ऐड करेंगे तो 450 आएगा, और 50 का हाफ कितना होता है, 25। तो 450 में जब हम 25 ऐड करेंगे तो यह आएगा 475। तो यहाँ पे लिखेंगे 1990 is equals to 475 books. ठीक है, उसके बाद में देखना है 1992 में, तो 1992 का ये बार दे रखा है। अब अगर हम इसको यहाँ पे इस तरह से मिलाएं तो ये जो है ना ये 200 के जस्ट ऊपर आ रहा है। सेम चीज यहाँ पे देखो, ये 200 और ये 300 है, ये 100 है ना, 100 का हाफ 50, तो ये है सेंटर और ये सेंटर से नीचे है। यहाँ पर क्या होगा, 250, 250 से नीचे यानी इसके बीच का आधा करेंगे तो ये यहाँ से यहाँ तक 25 होगा। तो 200 में जब 25 ऐड करेंगे तो यह आएगा 225। तो यहाँ पे 1992 में कितनी बिकी हैं, 225 बुक्स। अब यहाँ पे एक चीज हम याद रखेंगे कि यहाँ पे ये जो बार हमें दे रखा है, ये चूंकि बार ग्राफ पर तो दे नहीं रखा है, तो यहाँ पे ये एस्टीमेट कर रहे हैं हम लोग, एग्जैक्टली ऐसा नहीं है। यहाँ पे जैसे ये बार है ना, ये यहाँ पर तक है, इसका मतलब ये एग्जैक्टली नहीं है क्योंकि यहाँ पे लगभग है, और लगभग के लिए अबाउट लिखते हैं, यानी कि लगभग यहाँ पे 175 बुक्स बिकी होंगी, 173 भी हो सकती है, 176 भी हो सकती हैं। सिमिलरली यहाँ पे ये जो दे रखा है 475, ये लगभग दे रखा है, यानी 475 से ज़्यादा भी हल्का सा हो सकता है और हल्का सा कम हो सकता है, ज़्यादा फर्क नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो आंसर है ये एग्जैक्टली सेम नहीं होता है, तो ये चीज़ हम याद रखेंगे बार ग्राफ में। अब यहाँ पे सेकंड वाला पार्ट क्या कहता है, in which year were about 475 book sold. तो यहाँ पे पूछ रहा है कि किस ईयर में लगभग 475 बुक्स बिकी हैं, अबाउट 225 बुक्स सोल्ड, और लगभग 225 बुक्स बिकी हैं। यहाँ पे अबाउट का मतलब है लगभग, ठीक है। तो यहाँ पे हम तो ये चीज़ तो पहले ही फाइंड आउट कर चुके हैं। तो यहाँ पे ये है 475 और ये है 225। तो यहाँ पे सेकंड वाले का आंसर आ जाएगा 475 बुक्स ये बिकी हैं 1990 में। 225 बुक्स ये बिकी हैं 1992 में। अब आते हैं हम थर्ड पार्ट पे। तो थर्ड पार्ट क्या दे रखा है, in which years were fewer than 250 books sold. तो यहाँ पे पूछ रहा है कि किस ईयर में 250 बुक से कम जो है बिकी हैं। तो यहाँ पे पहले हम 250 देखते हैं। तो 200 ये है और 250 ये है। अब अगर हम देखें तो ये हमारा इस तरह से जा रहा है, इससे नीचे जो बार होंगे ना वही हमारी कम बिकी होंगी। अब इसको तो हम पहले ही फाइंड आउट कर चुके हैं। यहाँ पे तो हम देख सकते हैं कि एक ये बार है, एक ये बार है। इस बार को जब हमने देखा था तो ये कितना था, 225। 225 भी हमारा 250 से कम होता है। और ये वाला कितना है, 175, तो ये भी हमारा 250 से कम है। तो ये दो साल हैं जिसमें 250 से कम बुक बिकी हैं। तो यहाँ पे जो थर्ड होगा ना उसका आंसर हो जाएगा 1989 एंड 1992। अब आते हैं हम लास्ट वाले पार्ट पे। तो ये कहता है can you explain how you would estimate the number of book sold in 1989। तो यहाँ पे कह रहा है कि क्या हम एक्सप्लेन कर सकते हैं कि हमने कैसे एस्टिमेट किया 1989 में बुक्स को, क्योंकि यहाँ पे हमने 175 एस्टिमेट किया है तो कैसे एस्टिमेट किया है। जो चीज़ हमने यहाँ पे की थी ना वही चीज़ हमें लिखनी है। तो हमने इस बार को किस तरह से एस्टिमेट किया था, यहाँ पे हमने इसको देखा कि ये हाफ से ज़्यादा है, तो हमने क्या किया था, यहाँ पे देखो ये जो है ना ये एक यूनिट है, हमने यहाँ पे स्केल लिख भी रखा है, ये जो है ये एक यूनिट है और यहाँ पर तक ये बार आया है। अब अगर हम इस एक यूनिट के फोर पार्ट्स कर दें, फोर पार्ट्स कैसे करेंगे, एक दो तीन, यानी अब कितने पार्ट हो गए, वन टू थ्री फोर। तीन लाइन जब खींचते ना तो फोर पार्ट्स हो जाते हैं। तो ये चौथे नंबर पर जाता है, थर्ड नंबर पर, तो यानी ये जो है ना ये जो होगा ये थ्री बाई फोर होगा। तो वन तो पूरा है और ये थ्री बाई फोर है। तो यहाँ पे हम फोर्थ वाले को लिख लेते हैं, किस तरह से लिखेंगे, we estimate the bar as.
One three by four unit. हमने क्या किया, एस्टीम बार को जो है वन थ्री फाइव यूनिट पे देख लिया। इस तरह से हमने एस्टिमेट कर लिया कि ये जो बार है ये इस पोजीशन पर है। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। वन थ्री बाई फोर इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ पे यूनिट भी लिख लेते हैं। फोर वन ज़ा फोर, फोर में थ्री ऐड करेंगे सेवन, तो यह आ गया सेवन बाई फोर यूनिट। अब यहाँ पे वन यूनिट जो है वो किसके इक्वल दे रखा है, वन हंड्रेड बुक्स के इक्वल। तो यहाँ पे सेवन बाई फोर में वन हंड्रेड बुक्स को मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ पे ये सेवन लिखेंगे, ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बुक्स। ट्वेंटी फाइव को अगर हम सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा वन सेवेंटी फाइव बुक्स। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि यही हमारा ये आंसर हमने लिया था। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।